मेथी पनीर तो आप बहुत बार खाए होंगे, मगर इसी तरीके से एक बार ट्राई करके देख सकते हैं, बहुत ही अच्छा लगता है। नमस्ते दोस्तों, मैं हूँ नंदना और आपका स्वागत है my homely lovely cooking पे। तो आइए देख लेते हैं। तो मैंने यहाँ 300 ग्राम पनीर ले लिया, अब उसको काट करना है। आप कोई भी शेप दे सकते हो। तो मैंने यहाँ रेक्टेंगल शेप में काटूंगी। तो पनीर कट के रेडी हो गया है। आप मसाला तैयार कर लेते हैं। तो मसाले के लिए मैं यहाँ दो प्याज थोड़ा सा बड़ा टुकड़ों में काटे, दो टमाटर चाहिए, चाहिए हाफ टी स्पून जीरा, हाफ टी स्पून धनिया, दो लौंग, सात आठ लहसुन के कलियाँ और चाहिए चार हरी मिर्ची, थोड़ा सा दालचीनी, दो छोटी वाली इलायची और एक इंच के करीब अदरक और एक कटोरी मैंने मेथी साग ले लिया। साग को मैंने अच्छे से धो के साफ़ करके रख दिया। साग है इसलिए अच्छे से धोना ज़रूरी है। अब इन सबको अभी एक साथ पीसना है। थोड़ा सा पानी यूज़ करेंगे और एक साथ पीस के रेडी कर लेंगे। तो देखिए पेस्ट बन के तैयार हो गया है। अब एक कढ़ाई में मैंने यहाँ फोर टीस्पून रिफाइंड ऑयल दिया। तेल जब थोड़ा सा गर्म हो जाए वन फोर टीस्पून जीरा डाले, एक लाल सूखी मिर्च दे दिया। अब एक तेज़पत्ता डालेंगे। गैस का फ्लेम लो टू मीडियम में ही है और वन टीस्पून घी डाल दिया। घी डालने से ये सब्ज़ी का फ्लेवर बहुत ही सुंदर आता है। जैसे घी मेल्ट हो जाए और बहुत ही सुंदर खुशबू आए जीरा से, तभी जो मसाला का पेस्ट बना के रख दिया था उसको डाल देंगे। थोड़ा सा नमक देंगे स्वाद अनुसार। मीडियम टू हाई में रख के इस टाइम थोड़ा सा नमक, थोड़ा सा चीनी और थोड़ा सा हल्दी पाउडर देना है। अच्छे से मिलाना है अभी। जब अच्छे से मिलाना हो जाए तब ऊपर से वन टीस्पून रिफाइंड ऑयल और डालेंगे और अच्छे से मिला देंगे। अब ढक्कन ला के पाँच मिनट के लिए गैस का आँच एकदम धीमा करके रख देंगे। पाँच सात मिनट बाद देखिए मसाला अच्छे से पक गया है और बहुत ही सुंदर खुशबू आ रहा है इस टाइम। आप मैं यहाँ एक कप पानी डाल दिया। जब मसाला अच्छे से पक जाए तभी पानी को डालेंगे। पानी डालने के बाद जब ग्रेवी में उबाल आएगा तभी पनीर को डाल देंगे। मीडियम टू हाई में ही है। कुछ देर तक ऐसे ही उबलना पड़ेगा और ढक्कन ला के गैस का आँच एकदम धीमा करके और 10 मिनट के लिए रख देंगे। 10 मिनट बाद पनीर, मेथी पनीर बनके एकदम तैयार हो गया है। थोड़ा सा हरा धनिया ऊपर से डाल दिया। बस बनके तैयार हो गया है सब्जी और बहुत ही स्वादिष्ट होता है ये सब्जी खाने में। अगर मेरा ये वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना। बाय।